मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। जबकि क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए, डेट डाल दीजिए, क्लास, सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। आज हम लोग प्रैक्टिकल ज्योमेट्री के बारे में ही पढ़ने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको एक फिगर दी गई है जिसमें ये एल, पी और एम लाइंस हैं। ये लाइंस आपस में पैरेलल है, है ना। ये और ये ये आपकी क्या कर रही है, इंटरसेक्टिंग लाइंस है, ये एक दूसरे को कट कर रही हैं, है ना। यहाँ पे अब आपको कुछ एंगल्स दिए गए हैं, है ना। ये देखिए अलग अलग एंगल्स दिए गए हैं, कुछ आपके अल्टरनेटिव एंगल्स हैं, कुछ वर्टिकली अपोजिट एंगल हैं, जैसे ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल हैं, है ना। कुछ आपके इंटीरियर एंगल हैं, कुछ आपके एक्सटीरियर एंगल हैं, कुछ आपके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हैं। तो यहाँ पे सब आपको दिया गया है। यहाँ देखिए आपको क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, कौन कौन सी लाइन पैरेलल हैं, कौन से पेयर ऑफ एंगल्स हैं, है ना, कौन से आपके इंटरसेक्टिंग एंगल्स हैं, कौन से आपके एंगल जो है वो वर्टिकली अपोजिट एंगल हैं, कौन से आपके pair of alternative interior angle हैं, है ना, कौन से आपके पेयर ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हैं। चलिए तो हम लोग इसका आंसर देख लेते हैं जल्दी से। आप लोग लिख सकते हैं कि भाई एल और एम जो है ये दोनों लाइंस हैं, ये आपके फोर, एट और सेवन ये एंगल्स बराबर है, ये एन टी या फिर ये आपका फोर और थ्री या वर्टिकल अपोजिट एंगल है, या यहाँ पे ये एंगल का पेयर और ये एंगल का पेयर, या फिर ये इधर ये सब, ये ये जो साइन है बेटा ये एंगल का साइन है ना। यहाँ पे टाइपराइटर में ये वाला था नहीं, इसलिए मैंने ये एंगल का साइन इस तरह से लगता है, है ना। वैसे ये साइन तो यहाँ पे जो लगाया है वो ये ग्रेटर देन का है ना। तो आप लोग लिखेंगे। चलिए आगे पढ़ते हैं। अब यहाँ लिखे लेट्स डू एन एक्टिविटी. चलिए एक एक्टिविटी करके देखते हैं। यहाँ क्या लिखा है, construction of a line in parallel to a given line through a point not on a line. चलिए देखते हैं। अब हम एक एक्टिविटी करेंगे कि एक पैरेलल लाइन बनाएंगे, उसके थ्रू हम पास आउट करने की कोशिश करेंगे, देखेंगे होता है या नहीं। तो यहाँ लिखा है take a sheet of paper and fold it. अब आप एक शीट लीजिए और उसे फोल्ड कर दीजिए बीच में से। Fold represent a line. Fold करने के बाद आपको एक लाइन मिलेगी जिसका नाम आप एल रख दीजिए। Unfold the paper, mark the point A. अब आपको क्या करना है, आउटसाइड द लाइन, लाइन के कहीं पे भी बाहर आपको उसका एक पॉइंट रख देना है जिसका नाम रखना है ए। ये लाइन है, इसके बाहर हमने ए रख दिया। अब आपको क्या करना है, fold the paper perpendicular to the line such this perpendicular pass through A. अब कहते हैं आप पेपर को दोबारा से फोल्ड कीजिए। अब यहाँ से अच्छा इसके ऊपर पहले एक पेपर पे आपने क्या करना है ना, इस पेपर को फोल्ड कीजिए ताकि एक परपेंडिकुलर लाइन निकले एक से पास होती हुई, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, उसका नाम रख देना है ए एन। अब मेक द फोल्ड, दोबारा से अब उसको आपको क्या करना है, परपेंडिकुलर फोल्ड करना है ए का, ठीक है। और ऐसे फोल्ड करना है कि वो ए से होता हुआ मुड़े, और उसका नाम रख देना है आपको एम, उस परपेंडिकुलर लाइन का। तो आपको क्या मिलेगा, अगर आपने ऐसे लकीर खींची है, ठीक है, और उस पर आपने ए पॉइंट यहाँ रखा है, तो एक लकीर यूँ मिलेगी, एक लकीर इसके ऊपर यूँ बन जाएगी। तो आप देखेंगे, ये देखिए, ये आपको एफ जैसी फिगर मिली कुछ, है ना।
तो बोलते हैं इसका आपको शेप मिलेगा। अब ज़रा इसके एंगल्स को ऑब्जर्व कीजिए। उसके बाद बोलते हैं did such angle help us से कि एल और एम पैरेलल हैं। क्या ये एंगल्स आपको बताने में मदद करते हैं कि आपके जो एक्स सॉरी एल और एम है वो पैरेलल है या नहीं? चलिए अब यहाँ देखिए लिखा है लेट्स प्रैक्टिस. चलिए प्रैक्टिस करके देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है what is the difference between line और लाइन सेगमेंट। लाइन और लाइन सेगमेंट में क्या डिफरेंस होता है? तो देखिए लाइन जो होती है वो दोनों तरफ से बढ़ सकती है। हम्म, लाइन सेगमेंट दोनों तरफ से बंद होता है। अब इसे आप आगे नहीं बढ़ा सकते। इसे लिख के देख लेते हैं। आप इसका आंसर लिखेंगे a line is continuous infinity and straight. Line जो होती है वो सीधी होती है, कॉन्टिन्यूस होती है, बढ़ती रहती है, है ना, और इन्फिनिटी होती है। लेकिन एक लाइन सेगमेंट जो होता है वो छोटा पार्ट होता है किसका, लाइन का। जैसे ये पूरी एक लाइन है आपकी, इसका ये इतना सा जो टुकड़ा है, ये जो टुकड़ा है ये लाइन सेगमेंट कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है ड्रॉ अ लाइन, एक लाइन बनाइए, नेम it as T, उस लाइन का नाम टी रख दीजिए। और उसके बाद आप उसके ऊपर के पी एक लेंथ खींचिए सिक्स सेंटीमीटर की रूलर और कंपास की मदद से। तो आपको लाइन सेगमेंट बनाना है, एक लाइन पे उसका लाइन सेगमेंट बनाना है। चलिए तो इसका आंसर देखते हैं। तो आप लोग क्या करेंगे, पहले एक लाइन खींच लेंगे, ठीक है। इसके बाद प्रकार को आधे से ज़्यादा खोल के इधर और इधर आर्क लगा देंगे दोनों तरफ, और फिर जो आपको सेंटर पॉइंट मिलेगा उससे एक सीधी रेखा खींचेंगे जिसका नाम के और पी रखेंगे, और इसकी जो माप होगी वो छः सेंटीमीटर होगी, ठीक है। कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ लिखा है ड्रॉ अ पॉइंट, एक पॉइंट बनाइए, name it with the first alphabet of your name. अब आपके नाम का जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट है उसको लेना है। पहले अपने पॉइंट रखा, मान लीजिए मेरे चैनल का फर्स्ट अल्फ़ाबेट है एस, मैंने एस इसका नाम रख दिया। अब इससे आपको रेज बनानी है। आपको पता है ना रेज एक ही तरफ बढ़ती है, जैसे कि आपकी सन की। तो अब आपने इसके अब ये बोलते हैं how many rays can you able to draw from it this point. अब आप इस पॉइंट से कितनी रेज बना सकते हैं, तो ये तो इन्फिनिटी बन जाएंगी, जितनी दिल चाहे बनाते चले जाओ, बनाते चले जाओ, कोई तादाद ही नहीं है, है ना। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। आंसर इंग्लिश वाले बच्चे लिख देंगे इन्फिनिटी और हिंदी वाले बच्चे लिख लेंगे अनंत, क्योंकि जितना दिल चाहे आप इसे फैला सकते हैं, ठीक है। Now your last question is write one example of each of the following of your surrounding. अब आपको सबका एक एक एग्जाम्पल भी देना है कि लाइन क्या है, रे क्या है और लाइन सेगमेंट क्या है। तो चलिए इसका आंसर देते हैं। मैं आपको सब कुछ बताऊंगी, लाइन बना के भी बताऊंगी, उसके बारे में लिख के भी बताऊंगी और रिसेंटली हमारे डे टू डे लाइफ का एक एग्जाम्पल भी दूंगी, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर देखते हैं, फिर वीडियो को फिनिश करेंगे। आपका आता है लाइन, तो लाइन क्या होती है, एक सीधी लाइन होती है जो आगे और पीछे दोनों तरफ से बढ़ाई जा सकती है, ठीक है। जैसे कि रोड, जब दिल चाहे इधर से आगे बढ़ा लो, जब दिल चाहे इधर से आगे बढ़ा लो, ठीक है। दूसरा क्या है आपका रे, चलिए रे पढ़ते हैं।
अभी देखिए आता है रे, है ना। रे क्या होता है, जो एक तरफ से तो बंद होता है लेकिन हाँ दूसरी तरफ से वो बढ़ सकता है। ये होता है आपका रे, जैसे कि सूरज। क्या है, सूरज बीच में होता है, एक तरफ से लाइट नहीं बढ़ेगी लेकिन हाँ दूसरी तरफ से उसकी किरणें बढ़ती रहेंगी, जैसे टॉर्च। ठीक, चलिए लास्ट का पढ़ते हैं। अब है आपका लाइन सेगमेंट, है ना। लाइन सेगमेंट किसे कहते हैं, जो दोनों तरफ से फिक्स्ड होता है, जैसे पेंसिल। पेंसिल को आप बड़ा नहीं कर सकते, इतनी बड़ी है तो वो बस इतनी ही बड़ी रहेगी। ठीक है, चलिए तो आज की worksheet को हम लोग यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.